Akashvani Pune प्रस्तुत है कार्यक्रम कलश। तो सुनते हैं कार्यक्रम कलश।
श्रोताओं नमस्कार। कलश के इस अंक में आपका स्वागत।
आज के अंक में वार्ता। श्रोताओं, ये अवसर है जब हम एक और चैत्र नवरात्र मना रहे हैं, वही राम जन्म उत्सव भी नवमी तिथि को होगा। एक बात और विशेष कि डॉक्टर बाबा साहेब अंबेडकर ने हमारे जिस संविधान की रचना की, उस संविधान में भारतीय प्रतीकों को भी शामिल किया गया है, जिसमें श्री राम दरबार का भी चित्र अंकित है। डॉक्टर बाबा साहेब अंबेडकर की जयंती भी 14 अप्रैल को होती है। डॉक्टर अंबेडकर संविधान निर्माता के रूप में तो हम जानते हैं, साथ ही एक लेखक और विचारक के रूप में हमारे सामने आते हैं। उन्होंने Buddha and his Dhammapada, who were Shudras, thoughts on Pakistan आदि पुस्तकें लिखकर भारत की राजनीतिक और साहित्यिक चिंतन धरा को घोषित किया है। हमारे देश में राम सिर्फ मिथक नहीं है, बल्कि संवैधानिक अस्तित्व के साथ ही वे हमारे सांस्कृतिक विचार की पहचान है। आज सुनते हैं राम की शक्ति पूजा पर केंद्रित वार्ता निराला की कविता के राम। वार्ताकार है डॉक्टर सविता सिंह। आइए सुनते हैं ये वार्ता।
तो आइए बात करते हैं राम की शक्ति पूजा। जब कोई लंबी कविता इस स्तर पर चर्चित होने लगे कि वह अपने आप में महाकाव्य है, तब निश्चित ही हमारा कर्तव्य हो जाता है कि हम उस चर्चा को आगे बढ़ाएँ। मैं जिस कविता की आज चर्चा करने जा रही हूँ वो कालजयी रचना है, राम की शक्ति पूजा, जिसे महाप्राण सूर्यकांत त्रिपाठी निराला जी ने रची है। जहाँ एक और यह कविता भाषा को विश्व स्तरीय बनाने में कार्यरत है, वहीं साथ ही दूसरी ओर उसकी मौलिकता को भी स्पष्ट करती है। यह कविता अक्टूबर 1936 में इलाहाबाद से भारत नामक समाचार पत्र में प्रकाशित हुई थी और चर्चा में छा गई। इस पत्र के संपादक आचार्य नंद दुलारे वाजपेयी जी थे।
किसी ने इस कविता को बौद्धिकता के स्तर पर सराहा तो किसी ने भाषा के स्तर पर इसे क्लिष्ट बताया। कुछ लोगों ने तो इसे बांग्ला भाषा की कृतिवास रामायण की नकल भी कह दिया। यूँ समझ लीजिए, जितने मुँह उतनी बातें, पर सच्चाई यह है कि निराला जी की परिकल्पना एकदम अलग और मौलिक है। बंगाल की कृतिवास रामायण की परिकल्पना से निराला जी की संकल्पना एकदम अलग है। राम रावण युद्ध एक सुपरिचित कथा है, किंतु उस युद्ध के दौरान श्री राम जी ने शक्ति की साधना कब करी और कब उनको अपने पक्ष में कर लिया, इस घटना पर लेखन बहुत कम हुआ है। थोड़ा बहुत जो संकेत मिलता भी है तो वो महिम स्रोत और शिव भक्ति में प्राप्त होता है, किंतु निराला जी का ताना बाना एकदम मौलिक ढंग से बुना गया है। इस कविता की प्रमुख विशेषता रही है उदात्तता या विराट स्वरूप। कहने को लंबी कविता मात्र है, पर इसकी उदात्तता से प्रेरित होकर कुछ कवियों ने इसे महाकाव्य घोषित कर दिया है। हालाँकि महाकाव्य का अपना एक अलग शास्त्र है, विधान है, किंतु अति भावरंजितता में जिन्होंने कह दिया वह अलग बात है। हम इसे लंबी कविता के रूप में गूढ़ प्रबंधात्मक योजना के साथ रची गई कविता अवश्य कह सकते हैं। महाकाव्य कहना अनावश्यक होगा। संपूर्ण कविता आठ दिनों के देशकाल से संबंधित है। इस कविता का एक स्थान है और आठ दिनों की अवधि है। कुल मिलाकर संकलन त्रय की योजना इस पर घटित होती है। संकलन त्रय के अंतर्गत कार्य संकलन, घटना संकलन और स्थान संकलन इसके अंतर्गत समाहित है। कविता का आरंभ होता है जब श्री राम उसी दिन के युद्ध का स्मरण करते हुए स्फटिक शिला पर बैठे हुए अपने अन्य सेनानियों के साथ विचार विमर्श कर रहे हैं कि आगे युद्ध लड़ा जा सकता है या नहीं, इसमें विजय होगी या नहीं, और लड़ा जाए तो किन स्थितियों में लड़ा जाए। घटना केवल इतनी है कि आज जो श्री राम और रावण के बीच युद्ध हुआ उसे देखकर उन्होंने महसूस किया कि रावण का पक्ष प्रबल है, उसे पराजित कर पाना संभव नहीं है। श्री राम ने आज अपनी सारी शक्ति लगा दी थी। अपना अमोघ अस्त्र रामबाण एक एक कर सब उनके विफल हो गए, जबकि वो अचूक अस्त्र थे जिनका लक्ष्य भ्रष्ट हो ही नहीं सकता था। किंतु रावण को छू तक नहीं सके, जबकि रावण के शस्त्र से श्री राम जी के दल का एक एक सेनानी बुरी तरह हताहत हो गया। केवल लक्ष्मण और हनुमान पार्श्व भूमिका में सुरक्षित रहे, अन्य सभी योद्धा परास्त हो गए। उस दृश्य का स्मरण करते हुए श्री राम अपनी इस अंतरंग सभा में सुग्रीव से कहते हैं, बंधुवर विजय होगी न सफल।
बंधुवर, विजय होगी न सफल, ये नहीं रहा नर वानर कारण। उतरी महाशक्ति रावण से पा आमंत्रण। यहाँ भी राम कहते हैं कि मैं अब सफल न हो पाऊँगा। यह कहकर उनकी आँखें डबडबा जाती हैं। वो कहते हैं कि अन्याय की ओर अगर देवी शक्ति है तो मैं तो न्याय को लेकर संघर्ष कर रहा हूँ। मैं धर्म के प्रति सत्य की लड़ाई लड़ रहा हूँ और न्याय को लेकर संघर्ष कर रहा हूँ। मैं साम्राज्य विस्तार या लंका को जीतने के भाव से नहीं आया हूँ। मैं तो आर्य ललना के अपमान का बदला रावण से लेने आया हूँ, अपना धर्म निभाने आया हूँ। किंतु विडंबना देखिए, शक्ति और अन्याय, शक्ति रावण के पक्ष में चली गई। वो कहते हैं, यह रहा शक्ति का खेल समर शंकर शंकर शंकर। ऐसा कहते कहते उनका कंठ अवरुद्ध हो जाता है, सभी अवाक हो जाते हैं। इस संकट की बेला में उन्हें अपने प्रियजन की याद आने लगती है और वह जनक वाटिका की स्मृति करने लगते हैं, जब पहली बार उन्हें सीता के दर्शन हुए थे और उन्हें पूर्व अनुराग हुआ था। उसी का स्मरण करते हुए वो सीता के मिलन को महसूस करते हैं और उसे स्मरण करते हुए उन्हें लगता है कि सीता उनके इतने निकट आ गई हैं कि आलिंगन का भाव महसूस होता है और उनके भुजदंड फड़कने लगते हैं। फिर ओज का संचार होता है और मानव की पराजय का दुख और अवसाद समाप्त हो जाता है। इस प्रकार उनके भीतर एक देवी शक्ति का प्रवेश होता है और वो कह उठते हैं कि कहाँ है शिव धनुष, लाओ उसे। फिर उन्हें रावण की स्मृति हो उठती है और उस दृश्य को देखते हैं जिस समय वह अट्टहास कर उठा था। वह जब गौर से उन्हें देखते हैं तो पाते हैं कि रावण शक्ति की गोद में लेटे हुए हैं और शक्ति अपनी लीला से उनकी रक्षा कवच बन रक्षा कर रही हैं। राम के सभी बाणों का निवारण महाशक्ति कर देती हैं। ऐसा देख श्री राम फिर से हताश हो जाते हैं। इस वृतांत को सुनने वाले वहाँ पर उनके शिविर में जामवंत, सुग्रीव और अन्य सेनानी हैं। सभी दिग्भ्रमित और निरुत्तर हो जाते हैं। लेकिन तभी जामवंत बोल उठते हैं, आपके दुखी होने का कोई कारण ही नहीं। जब अन्याय का स्वामी शक्ति को अपनी ओर कर सकता है तो आप तो न्याय के लिए शक्ति की साधना कर ही सकते हैं और आपके पक्ष में वो अवश्य खड़ी होंगी, क्योंकि आप तो धर्म के लिए उपासना करने जा रहे हैं। रावण की शक्ति से दुगनी शक्ति आप क्यों नहीं ले सकते? ऐसा सुझाव सुन श्री राम जी के मुख से निकला साधु साधु, अर्थात बहुत उत्तम। जामवंत का यह कथन शक्ति संचय एवं उपयोग का विधान व्यावहारिक प्रतीत हुआ। कवि उनके माध्यम से मानव श्री राम को व्यवहार कुशल भी मानव बना रहे हैं, साथ ही विजय भी दृढ़ करा रहे हैं। वो कहते हैं, विचलित होने का नहीं देखता मैं कारण, हे पुरुष सिंह तुम भी यह शक्ति करो धारण। आराधन का दृढ़ आराधन से दो उत्तर, तुम वरो विजय संयत प्राणों से प्राणों पर।
यहाँ सापेक्षता का सिद्धांत है और वह शीघ्र निर्णय लेते हैं कि अब वह शक्ति की पूजा करेंगे। नवरात्रि का समय है, उन्होंने आठ दिन का पूरा विधान बनाया और हनुमान जी को 108 नील कमल लाने का आदेश दे दिया। जिस जगह वो बैठे थे, वहीं साधना स्थल पर उन्होंने अपना स्थल बना लिया और सूर्योदय के साथ ही उनकी उपासना की तैयारी कर ली। यह उपासना वैष्णव पद्धति की है, जिसमें नवधा भक्ति है, क्योंकि देवी को नैवेद्य दिखाकर पुष्प अर्पित किए जाते हैं, उनकी वंदना की जाती है। नवधा में भी पाँच प्रकार की भक्ति की प्रक्रिया है। इसमें सभी का नहीं, लेकिन अधिकांशता का प्रयोग दिखाई देता है। आठों दिन की साधना दरअसल यौगिक साधना है। आठ दिन की यह साधना एक आसन पर बैठकर निरंतर की जा रही है। ध्यान द्वारा मंत्रोच्चारण के साथ दुर्गा की दस भुज की महिमा का स्मरण करते हुए वे अपनी इस आराधना को कायम रखते हैं, जबकि दूसरी ओर युद्ध चल रहा है। उसकी ध्वनियाँ उन्हें सुनाई दे रही हैं, किंतु अब वह शांत मन से भौतिक संसार से दूर साधना में लीन हो गए हैं। इसीलिए किसी तरह की कोई आवाज़ उन्हें विचलित या उद्वेलित नहीं कर पा रही है। साधना प्रगाढ़ होती जाती है। अब वह समाधिस्थ हो गए हैं। उन्हें केवल एक महाशक्ति दिखाई दे रही है और वे जप करते जा रहे हैं। एक जप के पूर्ण होने पर एक नील कमल वो देवी के चरणों में अर्पित कर देते हैं। इस तरह क्रमानुसार अनवरत 107 नील कमल उनके चरणों में अर्पित करने के उपरांत देवता स्तब्ध हो गए। ब्रह्मांड कंपायमान हो उठा है इस आराधना तपस्या को देखकर। कारण यह है कि यदि 108वां नीलकमल अर्पित हो गया तो निश्चित ही प्रलय होगी या संपूर्ण सृष्टि में परिवर्तन होगा। अर्धरात्रि का समय है, दुर्गा अष्टमी की अर्धरात्रि। महाशक्ति यह लीला देख रही हैं और विचार कर रही हैं कि देखा जाए कहीं यह स्वार्थवश साधना तो नहीं कर रहे हैं या वास्तव में इसके मूल में त्याग भाव है। वह सूक्ष्म रूप से प्रकट हो 108वां कमल लेकर श्री राम के पास से चली जाती हैं। श्री राम ध्यानस्थ हो जब 108वां कमल हाथ बढ़ाकर उठाने का प्रयास करते हैं तो रिक्त स्थान पर कमल को न पाकर उनके नयन अश्रुपूरित हो उठते हैं। अब जब साधना पूर्ण होने को आई तो यह क्या, सारे दुख जीवन में विजय के अंतिम पड़ाव पर पहुंचकर मुझे ही क्यों?
अपना स्थान भी छोड़ नहीं सकते थे। एक बार फिर रो पड़े और बोल उठे, धिक जीवन जो पाता ही आया विरोध, धिक साधन जिसका सदा ही किया शोध। दुख इस बात का है कि जानकी हाय, उद्धार प्रिया का हो न सका। फिर निष्फल हो गई साधना। सारा जीवन ही संघर्षमयी रहा। अपना संपूर्ण जीवन उन्हें याद आने लगा। रह रहकर जो दुखों से परिपूरित रहा है, उसे उनका मन, उनका हृदय याद करने लगा। यहीं पर निराला जी की विशेषता दिखाई देती है और कविता में उनका भी चरित्र, उनका संपूर्ण जीवन भी दुखों और संघर्षों में ही तो व्यतीत हुआ था। तो भला अपनी कविता में राम के हृदय को निराला जी भला टूटने कैसे दे सकते थे, जब वह स्वयं अंत तक नहीं टूटे? वह कहते हैं, श्री राम के पास एक हृदय और भी है, है भीतर जो टूटा नहीं। वाल्मीकि जी ने भी राम की दो प्रतिज्ञाएँ बताई हैं, न दैन्यम न पलायनम। ना तो वो कभी गिड़गिड़ाना चाहते हैं और ना ही परास्त होना चाहते हैं। कवि कहते हैं, पर एक और मन रहा राम का जो न थका, जो नहीं जानता दैन्य नहीं जानता विनय। श्री राम का भौतिक मन परास्त हो गया है, लेकिन लोकोत्तर मन अपराजित है। वही मन बुद्धि के दुर्ग पर पहुँचता है और बुद्धि से पूछने पर उपाय मिलता है। एक कमल ही तो कम पड़ रहा है, किंतु मेरे पास तो दो कमल शेष हैं, क्योंकि मां मुझे राजीव नयन कहती थी, जिसका अर्थ है कमल रूपी नयन वाले। मां का वचन कभी गलत नहीं हो सकता, तो क्यों ना मैं एक कमल शक्ति को निकालकर अर्पित कर दूँ। राम ऐसा सोचकर बस हाथ बढ़ाकर बाण को उठाते हैं और तीर नयन पर जैसे ही साधते हैं और कहते हैं, पूरा करता हूँ देकर माता एक नयन। शक्ति की देवी साक्षात प्रकट हो गईं और उनका हाथ पकड़कर बोली, बस बस ले लिया, हक हक करता वह महाफलक। धर लिया राम का हाथ थाम बोली, विजय होगी विजय होगी, बस साधु साधु साधक। देवी श्री राम को आशीर्वाद देते हुए कहती हैं कि तुम्हारी भी जय हो। शक्ति यह कहकर राम के शरीर में लीन हो जाती हैं। रावण को तो गोद में बिठाया था, लेकिन श्री राम में तो स्वयं समाहित हो जाती हैं। अब श्री राम शक्तिमान हो गए। अब जब संग शक्ति अंतर्निहित हो गई, तब श्री राम की विजय भला निश्चित क्यों ना होगी। इसी घटना पर यह प्रबंधात्मक कविता रची गई है। कविता का आरंभ सूर्यास्त से होता है। कवि कहते हैं, रवि हुआ अस्त, ज्योति के पत्र पर लिखा अमर, रह गया राम रावण का अपराजेय समर।
एक युद्ध का नियम होता है। धर्म युद्ध का यह नियम है कि सूर्यास्त के बाद युद्ध समाप्त हो जाता है। दोनों सेनाएँ अपने अपने शिविर में चली जाती हैं। राक्षसों की सेना अपने शिविर में, राम की सेना अपने शिविर में। यहाँ आकर दिन भर युद्ध के अगले दिन होने वाले युद्ध की रणनीति बनाई जाती है तथा पूरे दिन हुए युद्ध की चर्चा की जाती है। इस बीच की यह घटनाएँ हैं, पूरे दिन के युद्ध का वर्णन गिने चुने शब्दों में, जिसे सामासिक पद योजना के माध्यम से चित्रित किया गया है। इसे पदावली भी कहते हैं। इसमें पूरा वाक्य नहीं दिया जाता, कुछ शब्दों के माध्यम से अर्थ व्यंजित किया जाता है। जैसे आज का तीक्ष्ण शर विधृत क्षिप्र कर वेग प्रखर शमशेर संवरणशील नील नभ गर्जित स्वर प्रतिपल परवर्तित व्यूह भेद कौशल समूह राक्षस विरुद्ध प्रत्यूह क्रुद्ध कपि विषम हूह। सोलह पंक्तियों में आज के युद्ध का पूर्ण वर्णन किया गया है। संक्षिप्त पदावली के माध्यम से पूरी कथा को कह देना निराला जी की निराली भाषिक शक्ति ही कही जा सकती है। इस रचना के भाषिक पक्ष पर भी विवाद उठे हैं। कुछ लोग कहते हैं यदि अंत में ओम शु लगा दिया जाए तो यह बिच्छू उतारने का मंत्र बन जाएगा। इसे परिहास ही समझना चाहिए। ठोस आधार के रूप में यदि कहा जाए तो यह मंत्र काव्य तो है ही, क्योंकि इसमें हिंदी की शब्द रचना ही नहीं बल्कि मंत्र उच्चारण के गुण और अर्थ भी छिपे हैं। इसीलिए भाषा की गूढ़ता, अर्थ की गूढ़ता इस कविता में पाई जाती है। संपूर्ण कविता तत्सम प्रधान, थोड़ी क्लिष्टता को लिए हुए दिखाई पड़ती है, किंतु शब्दावली सार्थक है। घटना के तीन पड़ाव हैं। पहला पड़ाव जहां कल लड़े जाने वाले युद्ध की व्यूह रचना हो जाती है, साथ ही पिछले युद्ध की जानकारी दी जाती है। और दूसरा पड़ाव आठ दिनों तक निरंतर चलने वाली शक्ति की आराधना होती है। तीसरा पड़ाव अंतिम परिणति भगवती का प्रकट होना और श्री राम को वरदान देना। इसमें पात्र भी गिने चुने हैं, जैसे राम, सुग्रीव, जामवंत, लक्ष्मण और हनुमान पार्श्व की भूमिका में ही हैं, जबकि सूक्ष्म पात्र के रूप में दिव्य शक्ति के रूप में भगवती आई हैं। अंततः हम कह सकते हैं कि इसका यदि सही विश्लेषण करना है तो इसे मिथकीय, समाजशास्त्रीय, मनोवैज्ञानिक, काव्यशास्त्रीय, ऐतिहासिक आदि सभी दृष्टिकोणों से विश्लेषित करना ही उचित होगा, तभी हम संपूर्ण रूप से न्याय दे सकेंगे, अन्यथा एकांगी विश्लेषण ही माना जाएगा। निराला जी का भोगा हुआ यौगिक कर्म भी इस काव्य में महत्व रखता है। निराला जी का काव्य कुल मिलाकर सोद्देश्यपूर्ण है, यह कहना अनुचित ना होगा।
अभी आपने डॉक्टर सविता सिंह से उनकी वार्ता निराला की कविता के राम सुनी। इसी के साथ कलश का ये अंक समाप्त हुआ। धन्यवाद।
प्रस्तुति देवकी कुलकर्णी।